जय हिंद। Assam Rifles ने 10वीं 12वीं ITI डिप्लोमा के लिए बम्पर वैकेंसीज निकाली है। आज हम इसके संपूर्ण चयन प्रक्रिया को इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। साथ में syllabus, exam pattern, eligibility criteria, salary, apply कैसे करें, मेडिकल एग्जामिनेशन में क्या-क्या देने होंगे, फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में क्या होगा, साथ-साथ आपके Exam Pattern में कितने प्रश्न आएंगे, किस-किस विषय से प्रश्न होंगे, कितना टाइम मिलेगा, Syllabus में कौन-कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ने आवश्यक है, सभी कुछ इसी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है, बस इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहें। अब आइए सबसे पहले हम जॉब डिटेल्स को समझ लेते हैं। तो जिस डिपार्टमेंट में वैकेंसीज आई है वो है Assam Rifles के डायरेक्टर जनरल के ऑफिस के लिए वैकेंसीज है। जिस पोस्ट के लिए वैकेंसीज आई है बहुत सारे पोस्ट हैं जिसमें rifleman, havildar, clerk, warrant officer, personal assistant, उसके बाद टेक्नीशियन, इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर और भी बहुत सारे वैकेंसीज है जो आगे हम डिस्कस करेंगे। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज 1230 है। पोस्ट वाइज वैकेंसीज की बात करें तो ब्रिज एंड रोड ट्रेडमैन के लिए 22 वैकेंसीज है, क्लर्क के लिए तीन सौ उनचास है जिसमें मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। पर्सनल असिस्टेंट मेल और फीमेल दोनों के लिए 19 सीट्स है। इलेक्ट्रीशियन फिटर के लिए 42, लाइनमैन के लिए 28, इंजीनियर इक्विपमेंट के लिए 3, इलेक्ट्रीशियन मैकेनिक के लिए 24 सीट्स है। इक्विपमेंट रिपेयर के लिए 12 सीट्स है। व्हीकल मैकेनिक के लिए 35 सीट्स है। अपहोल्स्टर के लिए 14 सीट्स है। इलेक्ट्रीशियन के लिए 43 सीट्स है। प्लम्बर के लिए 33 सीट्स है। सर्वेयर के लिए 10, एक्सरे असिस्टेंट के लिए 28, वेटनरी फील्ड असिस्टेंट के लिए 9, फार्मासिस्ट के लिए 32, फीमेल सफाई कर्मी के लिए 9, बार्बर के लिए 68, कुक के लिए तीन सौ उनचालीस, मसालची के लिए 4 और मेल सफाई कर्मी के लिए 107 सीट्स है। इनके salary और पे स्केल की बात करें तो सिपाही को 20,000 प्रति माह, लांस नायक को 25,000 प्रति माह, नायक को 30,000 प्रति माह, हवलदार को 35,000 प्रति माह, नायब सूबेदार को 40,000 प्रति माह, सूबेदार को 45,000 प्रति माह और सूबेदार मेजर को 60,000 प्रति माह की salary दी जाती है। और ये इनिशियल salary है, इसके बाद इनका इंक्रीमेंट होता है। salary के साथ साथ बहुत सारी फैसिलिटीज़ इन्हें दी जाती है क्योंकि यह सेना का जॉब है। इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए जनरल ओबीसी को मात्र सौ रुपये का application fees लगेगा। वहीं शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और फीमेल कैंडिडेट को कोई फी नहीं देना होगा। सिलेक्शन प्रोसेस, चयन प्रक्रिया की बात करें तो सबसे पहले आपका physical standard test, physical efficiency test होगा। इसमें आप सफल होंगे, फिर आपका रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट के बाद आपका ट्रेड टेस्ट होगा, जिस ट्रेड में आपने अप्लाई किया है उसका आपका स्किल टेस्ट होगा। इस सब के बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा, फिर आपका नाम मेरिट लिस्ट में आएगा, आपको अपॉइंटमेंट लेटर मिलेगा और आप जॉब ज्वाइन कर पाएंगे। आगे रिटन एग्जाम का पैटर्न बहुत डिटेल से दिया हुआ है। रिटन एग्जाम के पैटर्न की बात करें तो 100 क्वेश्चन होंगे, 100 मार्क्स होंगे, जिसके लिए आपको एक घंटे का समय मिलेगा।
आपके प्रश्न general knowledge, quantitative aptitude, logical reasoning और जनरल इंग्लिश से 25 25 प्रश्न 25-25 मार्क्स से होंगे। सभी प्रश्न आपके मल्टीपल चॉइस यानी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस होंगे और लैंग्वेज बाइलिंगुअल होगा। फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट पीईटी की बात करें तो मेल कैंडिडेट को 5 किलोमीटर का रेस 24 मिनट्स में पूरे करने होंगे। वहीं फीमेल कैंडिडेट को 1.6 किलोमीटर का रेस 8 मिनट 30 सेकेंड्स में पूरे करने होंगे। लद्दाख रीजन के जो कैंडिडेट हैं मेल, इनको 1.6 किलोमीटर का रेस 6 मिनट्स 30 सेकेंड्स में पूरे करने होंगे। वहीं फीमेल कैंडिडेट को 800 मीटर का रेस 4 मिनट्स में कंप्लीट करने होंगे। पीएमटी पीएसटी की बात करें तो क्लर्क एवं पर्सनल असिस्टेंट पोस्ट के लिए जो मेल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, अगर एसटी एससी हैं तो उनका हाइट एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर और जनरल कैटेगरी के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट होना अनिवार्य है। इसके अलावा जो भी पोस्ट है उसमें male candidate S T S C का एक सौ बासठ दशमलव पाँच सेंटीमीटर हाइट और जनरल के लिए एक सौ सत्तर सेंटीमीटर हाइट होना अनिवार्य है। वहीं फीमेल कैटेगरी के कैंडिडेट जो एस सी एस सी हैं एक सौ पचास सेंटीमीटर और जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट होना अनिवार्य है। अब आइए इन सभी पदों के लिए Eligibility क्राइटेरिया जिसमें क्वालिफिकेशन और एज लिमिट है उसको जान लेते हैं। तो मेल सफाई, मसालची, कुक, मेल बार्बर, फीमेल सफाई, इस सब के लिए क्लास टेंथ पास होना अनिवार्य है और एज जो है 18 से 23 साल होना चाहिए। वहीं फार्मेसी और वेटनरी फील्ड के लिए जो कैंडिडेट हैं 12th पास होना और रेलिवेंट फील्ड में डिप्लोमा होना अनिवार्य है। एज 20 से 25 साल होना जरूरी है। दूसरे असिस्टेंट के लिए 12th पास होना, साथ में डिप्लोमा इन रेडियोलॉजी पास होना अनिवार्य है और एज 18 से 23 साल होना चाहिए। वहीं सर्वेयर, प्लम्बर, इलेक्ट्रीशियन और एफोस्टर के लिए क्लास टेंथ पास होना और रेलिवेंट फील्ड में ITI का सर्टिफिकेट होना आवश्यक है। एज 20 से 28 साल होना चाहिए। वहीं इंस्ट्रूमेंट रिपेयर और मैकेनिक के लिए ट्वेल्थ पास होना और ITI इन इंस्ट्रूमेंटेशन आवश्यक है। एज 18 से 23 साल। Electrician, mechanic, engineer, equipment, lineman और इलेक्ट्रिकल के लिए टेंथ, टेंथ पास होना और साथ में ITI का डिप्लोमा होना आवश्यक है। एज वही है 18 से 23 साल। पर्सनल असिस्टेंट मेल और फीमेल पोस्ट के लिए ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य है, साथ में कंप्यूटर का नॉलेज। डिक्टेशन 10 मिनट 80 word per minute and transcription 50 minute in English और 65 मिनट इन हिंदी होना आवश्यक है। एज जो है 18 से 25 साल। वहीं क्लर्क मेल और फीमेल के लिए जो है ट्वेल्थ पास होना, इंग्लिश टाइपिंग 35 वर्ड पर मिनट और हिंदी टाइपिंग 30 वर्ड पर मिनट होना आवश्यक है। ब्रिज एंड रोड के लिए मेल फीमेल अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ पास होना और डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग आवश्यक है। Assam Rifles के रिटन एग्जाम के Syllabus की बात करें तो आपके प्रश्न argument, Venn diagram, coding decoding, number series, mirror image, test of direction sense, alphabet series से होंगे। बाकी का टॉपिक स्क्रीन पे दिया हुआ है। वहीं जीके में आपके प्रश्न countries and capitals, international and national issues, science, invention and discoveries, important date से होंगे। बाकी का टॉपिक स्क्रीन पे दिया हुआ है। सिक्स मंथ का करंट अफेयर्स बहुत अच्छे से पढ़ें, इंडिया और इंटरनेशनल।
इंग्लिश के Syllabus की बात करें तो comprehension, test, tenses, vocabulary, fill in the blanks, antonyms, बाकी का जो टॉपिक है स्क्रीन पे दिया हुआ है। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में boats and stream, simple and compound interest, ratio and proportion, H C F, L C M, बाकी का टॉपिक स्क्रीन पे दिया हुआ है। सभी टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत अच्छे से पढ़ें। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए official website Assam Rifles dot G O V dot in पे जाएँ, वहाँ पे नोटिफिकेशन डाउनलोड करें, अप्लाई लिंक पे क्लिक करें, रजिस्ट्रेशन करें और अपना नेसेसरी डिटेल्स भरें, फी पेमेंट करें, प्रीव्यू करके सबमिट करें। सबमिट करने के बाद पीडीएफ सेव करके जरूर रखें। लिंक जो है वो 11 सितंबर 2021 से ऑन होगा, यानी आप 11 सितंबर से फॉर्म भर सकते हैं। 25 अक्टूबर 2021 इसका लास्ट डेट है। आप अपना प्रश्न कमेंट बॉक्स के जरिए भेजें, हम उसका आंसर करेंगे। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।